नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तु पस्थित हूं आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महतोपूनुच जानकारियों को ले करके आए आज हम सभी जानते हैं भटकैया के फायदों के बारे में सबसे पहले तो इसका परिचे जानते हैं भटकैया, प्रेगुना भटकैया के नाम से जाना जाता है इसे यह कटेरी चोक का ही एक प्रकार है जमीन से 60 से 90 सेंटीमीटर उंचा होता है इसमें छोटे बैंगन जैसा फल लगता है और बैंगन जैसे ही कटीले पत्ते होते हैं इसमें पीले चित्तीदार फल लगते हैं यह कटेरी के पेन के समान ही होता है, इसके गुनों को जानते हैं भटकया, तीखी, पाचन शक्ति वर्धक और सुझन नाशक है, तथा यह उदर रोगों यानि कि पेट के रोगों को दूर भी कर देता है, अब आईए जानते हम इसके प्रियोगों के बारे में कि अलग-अलग रोगों में ह अंचांग का रस सुबह शाम शहद के साथ सेवन करने से पत्री और मुत्र क्रिक्षे यानि कि पेशाब में जलन मिट जाता है अगर आप इस ढंग से इस्तिमाल करते हैं तो दूसरी बिमारी बच्चों की अगर खांसी है बच्चों को खांसी हो गई हो तो भटकया का प्रियो करके दूर कर सकते हैं भटकया के 20 मिलिग्राम से 50 मिलिग्राम फूल शहद के साथ दिन में दो बार देने से बच्चों की खांसी दो दिन में ही ठीक हो जाती है दोस्तों वायू प्रणाली शोत यानि कि ब्रोंकाइटिस भटकया की जड़का कारहा 20 से 40 मिलिलिटर की मात्रा में सुबह शाम रोगी को देने से वायू प्रणाली शोत यानि कि ब्रोंकाइटिस में बहुत लाव मिलता है इसके अलावा फेफ़णों के अगर आपको रोग हैं तो भटकया का कारहा 20 से 40 मिलिलिटर की मात्रा अथवा इसके पत्तों का रस 3 से 12 मिलिलिटर तक की मात्रा मे सुबह शाम सेवन करने से फुपफूस यानि कि फेफ़डे संबंधी अनेक रोगों में बहुत ही लाव होता है रोग दूर हो जाता है श्वास या फिर दमा का रोग भटकया की जड़का कारहा 20 से 40 मिलिलिटर तक की मात्रा में या इसके पत्तों का रस 2 से 5 मिलिलिटर की मा मात्रा में सुबह शाम स्वास के रोगी को देने से स्वास रोग ठीक हो जाता है भटकया के पंचांग को छाया में सुखा कर पीस कर छान लेते हैं इस चून को 4 से 6 ग्राम के मात्रा में लेकर इसमें 120 ग्राम रस सिंदूर मिलाएं तथा 6 ग्राम शहद में मिलाकर चाटें इस प्रकार दोनों समय सेवन करते रहने से दमा और दमे की खांसी में बहुत ही लाब होता है। काली खांसी अगर आपको है भटकया के रेशों को छाया में सुखा कर इसमें 18-24 मिली ग्राम के मात्रा में शहद मिला कर दिन में 5-7 बार चाटने से काली खांसी ठीक हो जाती है। नॉर्मल खांसी है अगर तो भटकया यानि के रेंगनी काट की जड़ के साथ गुडुचू का काढ़ा खांसी में लाफकारी सिद्ध होता है। इसकी दो मात्राएं रोज रोगी को देने से कफ ढिला होकर निकलने लगता है। यदि काढ़े में काला नमक और शहद का योग दे दिया जाए तो कारे शमता और अधिक बढ़ जाती है। भटकया के 14-28 मिलिलिटर कारे को तीन बार काली मिर्च के चून के साथ सेवन करने से खांसी में लाफ मिलता है। लगभग 10 ग्राम कटेली के जीरा को पीश कर 60 मिलिग्राम शहद में मिला कर चाटने से खांसी में लाफ मिलता है। यदि बलगम कुछ पुराना पड़ गया हो तो 2-5 मिलिलिटर भटकया यानि के रेगनी काट के पत्तों के कारे में छोटी पीपल और शहद मिला कर सुबह शाम रोगी को पिलाने से खांसी में अराम आता है। जदी रोगी को खांस्ते खांस्ते उल्टी हो जाए या दमा की खांसी हो जाए तो भटकया यानि के हम आपको बार बार बता रहे हैं जिसे रेगनी काट भी बोलते हैं। मूल जड के काढ़े में सेंधा नमक और हिंग मिला कर सुबह शाम दोनों समय 20-40 मिली लिटर की मात्रा में सेवन करने से लाब होता है। जीव की जलन और सुजन में ये रामबानी लाज है। जीव की सुजन एवं जलन में भटकया की जड का काढ़ा 20-40 मिली लिटर बना कर रोजाना सुबह शाम पीजिये आपको अवश्य लाब होगा। गर्भा धारन करना हो अगर आपको तो सफेद कटेली की जड रविवार को पुश्य नच्छत्र में लाकर छाया में सुखा कर जड का बकल यानि की छिलका उतार कर पीछ लें। इसे 10 ग्राम के मात्रा में गाय के 250 मिली लिटर कच्छे दूध से सुबह महावरी शुरू होने के दिन से तीन दिनों तक लगातार प्रियोग करने से गर्भा धारन में आसानी हो जाती है। अगर आपके मुह में छाले हो गए हैं तो पीडा होने पर कंटकारी यानि के भटकया जिसे हम रेंगनी का काट भी बोलते हैं इसके पांचांग का काढ़ा बना कर कुल्ला करने से मुह के सभी रोग ठीक हो जाते हैं। दर्द एवं सुजन होने पर 20-40 मिली लिटर भटकया की जड़ का काढ़ा या पत्ते का रस 24-5 मिली लिटर सुबह शाम सेवन करने से शरीर का दर्द कम होता है। भटकया दर्द नाशक गुण से युक्त और शद है। पेट में पानी का भर जाना यानि की जलोदर हो जाना भटकया की मूल जड़ को बारीक पीश कर कालहा बना कर शहद में मिला कर 20-40 मिली लिटर के मात्रा में सुबह और शाम सेवन करने से जलोदर यानि की पेट में पानी का भरना खत्म हो जाता है। ठीक हो जाता है आपका पीत की पथरी भटकया की जड़ का चोन बना कर दो गराम सुबह शाम मीठे दही के साथ सिर्फ साथ दिन तक पीने से लाब होता है तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि हम आप सभी के लिए अलग-अलग और शधियां लेकर के आते रहते हैं जिनके प् पास पहला जो धन होता है वो स्वास्थे ही है हमारे पास कितनी भी धन, संपति, मूर्टूप से पैसा हो लेकिन हमारा स्वास्थे सही नहीं है तो हम किसी भी चीज का प्रियोग धन्ग से नहीं कर पाएंगे इसी लिए सबसे जरूरी है पहले स्वास्थ quedreme अच्छा खान पान रखना तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और नई और शद ही ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों